Hi guys, welcome back to our channel. ये BIRTHDAY CAKE है बच्चों का, सीसीएम के बर्थडे का। तो ये मैंने एक वीडियो में डाला होगा बहुत शॉर्ट सा, बट डिटेल वीडियो बहुत लोगों की डिमांड आ रही थी उस वीडियो के बाद कि डिटेल वीडियो भी डालना, इसलिए मैंने ये उसी वक्त शूट कर लिया था सारा कि डिटेल वीडियो भी डाल दूँ। तो हम बर्थडे पे केक्स कैसे बना सकते हैं जो हेल्थी भी हो और इनको खाने में अच्छे भी लगे और मतलब हमें भी अच्छी हैप्पीनेस हो, बच्चे भी खुश, हम भी खुश। तो चलिए आगे चलते हैं। मैं आपको बहुत लंबा इंट्रो नहीं दूँगी, मगर हाँ एक जरूर बात बोलूंगी, अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज यार सब्सक्राइब कर लो। मुझे ना एक मोटिवेशन मिलती है कि मैं और ऐसे अच्छे अच्छे वीडियोस लेकर आऊं। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो व्यू कर रहे हैं, देखते हैं, बट सब्सक्राइब नहीं करते। फ्री ऑफ कॉस्ट है यार, कर दो, थोड़ा मोटिवेट हो जाऊंगी मैं भी। तो चलिए विदाउट वेस्टिंग टाइम वीडियो की तरफ चलते हैं। तो केक बनाने के लिए हम बना रहे हैं तिमोथी हे का केक। सबसे पहले मैंने लिया है ये हे डस्ट। ये देखो, जब भी आप हे मंगाते हो ना, जो बल्क में लेते हैं, एक दो किलो में तो शायद नहीं होती, बट बल्क में लेते हैं तो उसमें ना नीचे ऐसे छोटे छोटे से पार्ट होते हैं ये हे के, ठीक है। अगर बहुत फिनिशिंग चाहते हो तो इसको छान लो, फिनिशिंग नहीं चाहते हो तो इसको बिना छाने भी बना सकते हो, it's totally up to you. तो ये चाहिए, मैं पहले आपको बता देती हूँ कि क्या क्या चीजें हमें इसके लिए बेसिक रिक्वायरमेंट है। ये हे की डस्ट है, तिमोथी हे है। डस्ट क्या है? डस्ट हम बोल रहे हैं, बट ये हे का ही छोटा वाला पार्ट होता है। जब वो बंडल पैक होता है ना तो उसमें वो हे क्रश हो जाती है, घास ही है, सूखी है, तो वो क्रश हो जाती है और वो इस तरीके से बन जाती है। तो हमने ये लिया है, मैंने दो बनाना लिए हैं, दो केले लिए हैं, थोड़ा सा धनिया, सुप्रीम पैलेट है जो पानी में भिगोई हुई ताकि सॉफ्ट हो जाए। अभी हमें सबको ब्लेंड करना है क्योंकि, और जरा से मैं लूंगी ओट्स, ये रोल्ड ओट्स हैं, तो मैंने अभी नया पैकेट ही खोला है और ओट्स थे नहीं। तो ये सब इंग्रेडिएंट के साथ हम बनाएंगे बच्चों का BIRTHDAY CAKE। तो आपके भी अगर FURRY BABIES का बर्थडे है या कोई ओकेजन है, कोई भी फेस्टिवल है, तो आप आसानी से घर पे बना सकते हैं। सबसे पहले मैं क्या सोच रही हूँ, थोड़ी सी फिनिशिंग आज अच्छी ले आते हैं, लेट्स सी। तो मैं ना ये छन्नी सी ली है, इसके अंदर ना थोड़ी सी हे डाल के ऐसे छानूंगी। देखो नीचे आ रही है ना, तो इस टाइप से छानूंगी। आप इसमें थोड़ी सी अल्फा अल्फा भी मिक्स कर सकते हो, मर्जी है, सेफ चीजें मिक्स कर सकते हो। मैं अल्फा अल्फा देखती हूँ, करती हूँ नहीं करती हूँ। पहले मैं इसको तो कर ही लूँ, छान लेती हूँ इसको पहले थोड़े से ना अच्छे से। अल्फा अल्फा ये भी ले आई हूँ, मुझे लगा थोड़ा और मस्त बना दे, थोड़ा सा ज्यादा ही यम्मी बना दे। <laughs> तो थोड़ा सा अल्फा अल्फा है, उसको भी मैं इस टाइप से स्ट्रेन कर रही हूँ। अल्फा एक्चुअली ज्यादातर लोगों को, बच्चों को ज्यादातर पसंद आता है, लोगों को ऐसा लग रहा है अब ये हम खाने वाले हैं, तो अल्फा अल्फा ज्यादातर पसंद आता है। बट ये बेबी bunnies के लिए होता है, जैसे मैं हमेशा बताती हूँ, पांच महीने तक के बच्चे को हम अल्फा अल्फा ही देते हैं, उसके बाद हम तिमोथी ही देते हैं।
बड़ों को हम alpha alpha as a treat दे सकते हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, but as a treat not as a main diet. Main diet उनकी थिमोथी ही रहेगी। तो इस टाइप से मैंने थोड़ी सी अल्फा अल्फा भी ना इसमें स्ट्रेन कर ली। तो ये हो गया हमारा अल्फा और थिमोथी का इस टाइप से, ठीक है। इसके अंदर अब हम सारी चीजें डाल देंगे। मैंने डाल दिया है कोरिएंडर, धनिया, और ये मैं डाल दूंगी सुप्रीम का पैलेट। दो चम्मच था बट ठीक है, ज़्यादा लग रहा है। एक बार तो मैंने इसमें क्रिटिकल केयर डाल दिया और फाइबर मिल जाएगा। चीकू इतना स्मार्ट है ना, उसने क्रिटिकल केयर सूंघते ही छोड़ दिया, वो कुकी छोड़ दी। उनको लगता है क्रिटिकल केयर का मतलब है दवाई। तो ये दो बनाना मैंने डाले हैं। एक्चुअली इनके बर्थडे पे दो मेहमान भी आए हैं छोटे छोटे, उनको भी केक देना है। और मैं दो चम्मच ओट्स डाल रही हूँ। अब इन सबको हम कर देंगे ब्लेंड। पानी की वैसे I don't think so need पड़ेगी, क्योंकि पैलेट गीली थी, धनिया गीला था और केले में ऑलरेडी बाइंडिंग होता है अच्छे से, तो बाइंड करेंगे। तो चलिए अब इसको ना मैं ब्लेंड कर लेती हूँ अच्छे से, मिक्स कर लेती हूँ। हल्का सा मैं इसमें पानी ऐड करूंगी, बहुत हल्का, दो चम्मच के बराबर भी नहीं। बस इसको अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे। ये मैंने अच्छे से इसका ना डो बना लिया है, जैसे हम लोग आटा गूंथते हैं ना, ये देखो बहुत अच्छे से इसका डो बन गया है। और भी इसमें हल्का सा पानी डाल के बहुत अच्छे से ब्लेंड कर सकते हो, बट मुझे लग रहा है कि ये ठीक है, सफिशिएंट है, क्योंकि जितना मैं अगर इसको गीला कर दूंगी ना तो इसको बेक होने में उतना ही टाइम लगेगा। तो I think ये परफेक्ट है। अब बस इसकी शेप बनानी है मुझे, जिस तरीके से मैं केक चाह रही हूँ, मैं ना लेयर्स का चाह रही हूँ, मतलब अ, चलो रुको मैं बेकिंग ट्रे निकालती हूँ, देन बताती हूँ। मैं एक्चुअली क्या सोच रही हूँ ना, आ, मैं ना तीन लेयर्स का ऐसे करके केक बनाती हूँ, कुछ समथिंग ऐसे, क्योंकि मैं मोल्ड्स यूज नहीं करना चाहती। आप मोल्ड्स के साथ हेल्प से भी बना सकते हो, बट मैं बहुत ज्यादा इसमें ओट्स वोट्स नहीं लगाना चाहती हूँ, इसलिए मैं कुछ इसके ऊपर डेकोरेशन नहीं कर रही हूँ। वो सब मैं अपना लेकर आई हूँ, जिसके ऊपर बर्थडे का टैग वैग सब कुछ लगा हुआ है। तो मतलब पर्सनली मैं चाह नहीं रही हूँ वो सब करना। तो मैं इसको ना तीन लेयर्स का बनाऊंगी। तो मैं क्या करूंगी, टिक्की की शेप में बनाऊंगी। आप कोई भी शेप दे सकते हो, वो that is that is totally up to you. See इस टाइप से, एक बड़ी देन छोटी देन छोटी, इस टाइप से करके, मतलब मेरे माइंड में यही चल रहा है कि मैं ऐसे बना देती हूँ। तो इस टाइप से आप हाथ से भी बना सकते हैं, अगर आपके पास मोल्ड यानी कि सांचा है उससे भी बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। थोड़ा इसको अच्छे से राउंड शेप दे दें। और सुंदर सा बनाना है आपको तो आप बनी शेप के मोल्ड्स आते हैं उसमें बना सकते हैं, जिस टाइप से हम लोग कुकी वगैरह सेल करते हैं। तो वो सब आपकी पर्सनल चॉइस है।
आ, मुझे लगा BIRTHDAY CAKE मैं ऐसे ही बना दूं। ये इसे छोटा हो जाएगा, हाँ ये इसके ऊपर, और जो बचेगा उसको साइड में <laughs> लड्डू टाइप करके बेक कर दूंगी, वो भी कुकी की तरह यूज हो जाएगा, मेरे बच्चे खा लेंगे। आज नहीं कल दूंगी, आज तो मिट्टू मिट्टू ज्यादा हो जाएगा वरना बर्थडे बॉयज का। इस टाइप से तीन लेयर की बन जाएगी ये। देन जो ये बची है इसको हम एक्स्ट्रा ऐसे ही कोई ना कोई शेप दे देते हैं बेकिंग के लिए, छोटी छोटी दे देते हैं। देखिए इसमें कुछ भी ऐसी चीज़ यूज़ नहीं की है, सेम यही चीज़ होती है कि जो My Eden की कुकीज़ होती हैं वो भी बहुत नेचुरल चीज़ों से बनी हुई हैं, अलग अलग फ्लेवर्स के, फ्लेवर्स का मतलब है ओरिजिनल फ्रूट्स यूज़ किए गए हैं उसमें, ऐसा नहीं है कि कुछ भी प्रिजर्वेटिव या कुछ ऐसी चीज़ें यूज़ नहीं होती हैं। थोड़ा सा टाइम कंज्यूमिंग है चीज़ें, बट आउटकम बहुत अच्छा आता है टाइप से। तो माइक्रो को ना प्री हीट कर लेंगे कन्वेक्शन मोड पे, जो ग्रिल वाला मोड होता है, बेकिंग वाला मोड होता है, इस पे प्री हीट पे मैंने डाल दिया है। ये कुछ सेकंड्स का प्री हीट होता है, प्री हीट के बाद देन हम बेकिंग में डालेंगे। ये प्री बेक हो गया है, मैं अब इसमें वेट, ये इसे मैंने रख दिया है अपनी बेक होने को केक। वन एटी पे मैं इसको चलाऊंगी अभी ट्वेंटी एट थर्टी मिनट्स चलाऊंगी, देन थर्टी मिनट्स के बाद हम इसको देखेंगे। अब ना ये बन चुका है। बीच में ना मैंने इसको थर्टी मिनट्स के बाद पलट दिया था, वो शायद मैंने शूट नहीं किया होगा पार्ट। देन दोबारा मैंने थर्टी से ज़्यादा लगाया, थर्टी फाइव अप्रॉक्स, बट मैंने अभी देखा है तो ये हो गया है। अ, बस आपको देखना है कि ये बेक अच्छे से हो जाए, कच्चा रहेगा तो बस ये है कि इसकी, अ, शेल्फ लाइफ कम हो जाती है, इसलिए बीच में से अगर कच्चा रहेगा तो। अगर आपको, अ, शेल्फ लाइफ अच्छी चाहिए तो आप इसको अच्छे से बेक करेंगे। सी बहुत अच्छी क्रिस्पी टिक्कियां बनी है। इसका डेकोरेट करने का थोड़ा सा ठंडा हो जाए फिर मैं इसको डेकोरेट करूंगी। ये टूट गई मुझसे पलटते हुए, कोई प्रॉब्लम नहीं। वेट करते हैं। ये हो गया केक।
Thanks for watching. Bye bye.